हेलो बच्चों, नमस्कार। ऑनलाइन वीडियो में मैं आपका स्वागत करती हूँ स्टैंडर्ड थर्ड हिंदी। तो बच्चों, आज हम निबंध भी समझ लें। तो हमारा निबंध का नाम है गंदगी रोगों की जड़। बच्चों, प्रथम तो ये, जब भी आप निबंध लिखोगे, मैं आपको क्लास में भी कहती थी कि अगर आप निबंध लिखते हो तो प्रथम आपको ये बात याद रखनी है, निबंध लिखते समय यहाँ पे पैराग्राफ करके आपको लिखना होगा। ये बात आपको दिमाग में बिठानी है, नंबर निबंध में नहीं लगते। अगर निबंध में ये लिखोगे नंबर वाइज तो ये निबंध निबंध नहीं होगा, एक सेंटेंस बन जाएँगे। नंबर हम उसमें लगाते हैं ना बच्चों, जो सेंटेंस होते हैं, तो निबंध में कभी सेंटेंस होते नहीं है। फिर आप जब भी निबंध लिखोगे तो प्रथम आप उनका टॉपिक समझोगे। जैसे कि मैंने लिखा है गंदगी रोगों की जड़ है। पहले आप सोचोगे ये गंदगी के बारे में क्या लिखेंगे हम, तो दिमाग में उनके बारे में सोचना है। फिर आपने सोच लिया, फिर अच्छे अक्षरों में आपको निबंध की शुरुआत करनी है। ऐसे ही लिखना चालू नहीं कर देना है। पहले तो हमें उनके बार उनके बारे में हमें समझना है, सोचना है, उनके विचार करने हैं, फिर लिखना है। तो देखो मैंने भी लिखा है, आप भी अपने हिसाब से इसके बारे में बहुत सारा लिख सकोगे। आपको पता ही होगा गंदगी रोगों की जड़ है, हमें गंदगी करनी नहीं चाहिए। जैसे स्कूल है, मैदान है, अगर हम रास्ते में चल रहे हैं, जहां भी जाते हैं, हमें अपनी गंदगी किधर भी करना नहीं है, क्योंकि बड़ी बीमारी गंदगी के कारण ही होती है। हमें प्रतिदिन स्नान करना चाहिए, उससे चमड़ी के रोग नहीं होते। अगर आप स्नान नहीं करते हो प्रतिदिन, यानी कि एवरीडे आपको स्नान करना है। अगर आप स्नान नहीं करते हो तो हमारे चमड़ी के रोग होते हैं। हमारी चमड़ी पे बहुत सारे अलग अलग कुछ ना कुछ निकलता रहता है, जैसे कि चिकन पॉक्स है, हमें चमड़ी की बीमारी भी हो सकती है, वाइट हो जाती, कुछ भी हो जाता है, तो हमें स्नान करना चाहिए। सप्ताह में एक बार नाखून भी काटना चाहिए। अगर हम नाखून नहीं काटते, नाखून बड़े हो गए हैं, तो इसमें मैल भरता है, मैल भरता है और जो जब भी आप वहां बाहर खेलते हो तभी वही मैल नाखून के अंदर पड़े रहते हैं। फिर उनमें बहुत सारे बैक्टीरिया जर्म्स लगे होते हैं। फिर वो सारे जब आप खाना खाते हो, भले आपने हैंड वॉश किया हो, लेकिन नाखून बड़े होने से हमारे पेट के अंदर वो सारे सा, सारा मैल का कचरा पेट में जाता है। पेट में जाने से हमें इन्फेक्शन हो जाता है और फिर हम बीमारी के एक अंदर आ जाते हैं, बीमारी हमें हो जाती है। इसीलिए हमारी गंदी आदत हमें छोड़ देनी चाहिए। सप्ताह यानी कि वीक में एक बार नाखून काटना चाहिए। हमें खेलते समय मैदान में थूकना भी नहीं चाहिए। कई लोगों की ऐसी बैड हैबिट होती है, जहाँ देखो वहाँ थूकते रहते हैं। छोटे छोटे बच्चों को भी पता नहीं होता है। तो ये हमारी क्या हुई? गंदी आदत। क्या है हमारी? गंदी आदत, जो आप बोलते हो बैड हैबिट, ऐसा हमें करना नहीं है। मैदान में पड़े हुए कागज़ के टुकड़ों को हमें कूड़ेदान में डालना चाहिए। जैसे कि आप स्कूल के मैदान में हो, कुछ रेपर फेंका पड़ा हो, तो हमें उन्हें तुरंत उठा लेना है। उठा के हमें जो आप बोलते हो डस्टबिन, तो हिंदी में उसको बोलते हैं कूड़ेदान, उसमें डालना चाहिए। अगर हम सफ़ाई नहीं रखेंगे तो हमें बीमारी आएगी और उस बीमारी के कारण गंदगी को तुरंत साफ़ सफ़ाई करनी होगी। अगर आप साफ़ सफ़ाई नहीं रखोगे तो हमारे पास ही बीमारी आएगी। इसलिए हमें अपने आसपास भी हमारी गंदगी को साफ़ करनी है, अपने आप ही गंदगी साफ़ करनी है, तो ही हम बीमारी से बच सकते हैं। तो बच्चों, ये आप अपने अपने विचार अपनी सोच से भी लिख सकते हैं। ओके बच्चों, thank you.